आज हमारा टॉपिक है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। देखिए, बिजनेस में कुछ एक्सपेंडिचर इस तरीके के होते हैं जिनका बेनिफिट जो है एक साल की बजाय कई सालों तक मिलता है और ये जो है रेवेन्यू नेचर के होते हैं। अब क्योंकि इनका बेनिफिट एक साल से ज़्यादा सालों के लिए मिल रहा है, इसीलिए इनको डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहा जाता है। इन एक्सपेंडिचर को हम कम्प्लीटली रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं मान सकते क्योंकि इनकी जो यूटिलिटी है वो हमें अगले कई सालों तक मिलती है और इसी वजह से इस तरीके के एक्सपेंडिचर को हम एक ही साल में, जिस साल में इनको खर्च किया गया है, उनमें रिटर्न ऑफ नहीं करते या उनको पूरे अमाउंट को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में नहीं डालते, बल्कि हम ये अंदाज़ा लगाते हैं कि इस खर्चे से कितने साल बिजनेस को बेनिफिट मिलेगा और उस जितने सालों में उस खर्चे से बेनिफिट मिल सकता है उतने ही ईयर्स में इसको इक्वली डिवाइड कर लिया जाता है। तो जितना अमाउंट जो है इसमें से रिटर्न ऑफ करना है उसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाते हैं और जो अमाउंट बचा हुआ होगा उसको जो है बैलेंस शीट में एसेट साइड में दिखाया जाएगा। फॉर एग्जांपल, अगर एक कंपनी जो है रुपीज़ टू लाख जो है वो खर्च करती है एडवर्टीज़मेंट पे मोटर कार के, और अगर ये लग रहा है कि इन टू लाख रुपीज़ का बेनिफिट जो है अगले पाँच सालों तक मिलेगा, तो हर साल कंपनी क्या करेगी, two lakh divided by five, forty thousand जो है हर बार प्रॉफिट एंड लॉस में रिटर्न ऑफ करती जाएगी। और जैसे कि पहले साल में फोर्टी थाउजेंड हमने दिखाया बैलेंस शीट में, तो रिमेनिंग यानी कि टू लाख में से फोर्टी थाउजेंड माइनस करके वन लाख सिक्सटी थाउजेंड को हम एसेट साइड में दिखाएंगे बैलेंस शीट के। तो इस तरीके के जो खर्चे होते हैं जिनका बेनिफिट कई सालों तक मिलता है बिजनेस में, उनको हम खाली रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ना कहकर डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहते हैं। इसके एग्जाम्पल इस तरीके से हो सकते हैं। प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस अगर किसी बिजनेस में ज़्यादा हो गए हैं, advertisement expenses, expenses on issue of share, expenses on issue of debenture. Characteristics क्या है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की, कि वैसे तो इनकी जो नेचर है बेसिकली वो रेवेन्यू नेचर होती है, बट इनका जो बेनिफिट है वो बिजनेस में कई सालों तक मिलता है और इसमें जो है एक बड़ी अमाउंट खर्च की जाती है। बड़ी अमाउंट खर्च करने की वजह से एक ही साल के प्रॉफिट एंड लॉस से हम इसको चार्ज नहीं करते हैं, बल्कि इसका जो अमाउंट हर साल प्रॉफिट एंड लॉस में वही दिखाया जाएगा जो कि हमने रिटर्न ऑफ करना है, और बाकी बचे हुए अमाउंट को हम बैलेंस शीट में एसेट साइड में दिखाते हैं। नेक्स्ट है हमारा कैपिटल रिसीट और रेवेन्यू रिसीट। तो ये ज़रूरी हो जाता है बिजनेसमैन के लिए कि वो अपनी कैपिटल रिसीट और रेवेन्यू रिसीट में जो है डिफरेंस करे, क्योंकि अकाउंटिंग में हम इनकी ट्रीटमेंट अलग-अलग करते हैं। जो हमारी कैपिटल रिसीट होती है उसको बैलेंस शीट में हम दिखाते हैं, और ये किस तरीके से हो सकती है, अगर मान लीजिए डिडक्शन हुआ है एसेट्स में तो वो कैपिटल रिसीट हो सकती है, या इंक्रीज़ हुई है लाइबिलिटीज़ वो भी जो है हमारी हो सकती है कैपिटल रिसीट। कैपिटल रिसीट के एग्जाम्पल जो है वो इस तरीके से हो सकते हैं, amount received from fixed assets और इन्वेस्टमेंट। अब देखिए कि एसेट जो है वो इंक्रीज़ हो रही है, क्यों Amount receipt from fixed asset और इन्वेस्टमेंट, यहाँ पर सेल होगी क्योंकि फिक्स्ड एसेट से तो तभी पैसा हमें मिलेगा जब हम उसको सेल करेंगे। इसी तरीके से अगर हम इशू करते हैं शेयर्स और डिबेंचर, वो जो पैसा आता है उसको भी हम कैपिटल रिसीट मान के चलते हैं। अगर लोन लिया जाता है बिजनेस में उसको भी कैपिटल नेचर का माना जाता है अगर वो लंबे टाइम के लिए लिया जा रहा है। कंपनसेशन अगर किसी एसेट का मिलता है, अगर मान लीजिए एक एसेट जो है किसी मिस हैपनिंग की वजह से, एक्सीडेंट की वजह से वेस्ट हो जाती है या डिस्ट्रॉय हो जाती है, तो उसका कंपनसेशन भी कैपिटल रिसीट माना जाता है। नेक्स्ट है रेवेन्यू रिसीट। रेवेन्यू रिसीट जो है वो रिसीट होती है जो कि दिखाती है कि बिजनेस के जो रूटीन का हम ये कह सकते हैं कि जो इनकम होती है या गेन होता है उसको हम रेवेन्यू रिसीट कहते हैं। और रेवेन्यू रिसीट जो है करंट एसेट की सेल से या फिर बिजनेस जो गुड्स की सेल एंड परचेज करता है उससे मिलता है। अब जैसे स्टॉक है, स्टॉक करंट एसेट में आता है बट उसको हम प्रॉफिट एंड लॉस में बिजनेस के दिखाते हैं। तो इसमें जो आइटम्स आती है वो है sale of goods and commission received, interest received, इसी तरीके से डिस्काउंट रिसीव्ड, कैपिटल लॉस और रेवेन्यू लॉस। नेक्स्ट हमारा है कैपिटल लॉस जो है जनरली जब फिक्स्ड एसेट्स को सेल किया जाता है तब जो है होता है, या फिर अगर फिक्स्ड एसेट्स का एक्सीडेंट से वो डिस्ट्रॉय हो जाती है तब भी हम उसको एक तरीके से कैपिटल लॉस मानते हैं। रेवेन्यू लॉस, ये जो लॉस है वो नॉर्मल नेचर के होते हैं और बिजनेस की रूटीन की एक्टिविटीज़ में जब प्रॉफिट होने की बजाय लॉस होता है तो उसको हम रेवेन्यू लॉस मान के चलते हैं। जैसे कि अगर डिस्ट्रॉय हो जाए गुड्स वो भी रेवेन्यू नेचर का लॉस है, अगर बैड डेट्स हो गए वो भी रेवेन्यू नेचर का लॉस है। इसी तरीके से हमारा जो कैपिटल प्रॉफिट है और रेवेन्यू प्रॉफिट, ये भी इसी प्रकार से हम इसको स्टडी करते हैं। कैपिटल प्रॉफिट में अगर हम फिक्स्ड एसेट को सेल करते हैं तो उसको कैपिटल प्रॉफिट कहा जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर एक मशीन की book value two lakh twenty five thousand थी और उसको अगर हम टू लाख फिफ्टी थाउजेंड में सेल करते हैं तो जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हमें प्लस मिला है उसको हम कैपिटल प्रॉफिट का नाम देते हैं। रेवेन्यू प्रॉफिट वो प्रॉफिट होते हैं जो बिजनेस की नॉर्मल एक्टिविटीज़ से बिजनेस जो है सेल एंड परचेज करके गुड्स, ट्रेडिंग गुड्स की जब अर्न करता है उसको हम रेवेन्यू प्रॉफिट का नाम देते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए बिजनेस ने जितने भी गुड्स वगैरह सेल की और उस गुड्स को बनाने में जो भी बिजनेस के खर्चे लगे या सेल करने में खर्चे लगे तो उनको माइनस करने के बाद जो बचेगा वो हमारे पास रेवेन्यू प्रॉफिट होता है। डिफरेंस क्या हो सकता है कैपिटल प्रॉफिट और रेवेन्यू प्रॉफिट में? तो कैपिटल प्रॉफिट जो है सेल करके कमाया जाता है फिक्स्ड एसेट्स की, जब फिक्स्ड एसेट्स को सेल किया जा रहा है, या फिर इशू जब हम करते हैं शेयर्स एंड डिबेंचर, वहाँ पर भी कैपिटल प्रॉफिट हो सकता है अगर हम उनको प्रीमियम पर जो है इशू कर रहे हैं। रेवेन्यू प्रॉफिट ये जो हमारे गुड्स होती है ट्रेडिंग गुड्स जिसमें बिजनेस डील करता है उनके सेल से जो हमें मिलता है उसको हम रेवेन्यू प्रॉफिट कहते हैं। Capital profit non recurring nature का होता है, कभी कभार जो है वो होता है, जबकि रेवेन्यू प्रॉफिट रिकरिंग नेचर का होता है और हर साल जो है बिजनेस में चलता रहता है बिजनेस, तो रेवेन्यू प्रॉफिट होता रहता है। कैपिटल प्रॉफिट को हम जो है कैपिटल अकाउंट या फिर कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हैं, जबकि जो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस है उसको हमेशा ही हम कैपिटल अकाउंट में ऐड करते हैं, जो हमारा रेवेन्यू प्रॉफिट होता है। अफेक्ट ये जो है कैपिटल को अफेक्ट करता है कैपिटल प्रॉफिट, और ये जो है बिजनेस के प्रॉफिट को रेवेन्यू प्रॉफिट जो है एक तरीके से डायरेक्टली अफेक्ट करता है कि बिजनेस में कितना रेवेन्यू प्रॉफिट हुआ है। नेक्स्ट है हमारा बिजनेस इनकम मेजरमेंट। अब जो बिजनेस इनकम वर्ड जो है वो उस अमाउंट के लिए यूज़ किया जाता है जो कि बिजनेस को एक ऑपरेटिंग पीरियड के अंतर्गत कहिए या एक अकाउंटिंग पीरियड में जो भी उसके ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है उसकी इनकम में से माइनस करने के बाद बचता है। या या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि बिजनेस के इनकम में से अगर सारे के सारे खर्चे जो भी उस इनकम को अर्न करने के लिए किए गए हैं वो सारे के सारे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हम माइनस कर दे बिजनेस जो रिसीट है रेवेन्यू रिसीट उसमें से, तो बिजनेस की जो इन, वो माइनस करने के बाद जो भी अमाउंट बचेगा उसको हम बिजनेस की इनकम का नाम देंगे। बिजनेस इनकम जो है ये इंक्रीज़ करती है नेट एसेट्स को, और अगर बिजनेस इनकम की जगह लॉस हुआ है तो ये डिक्रीज़ करती है नेट एसेट्स को। बिजनेस इनकम को मेज़र करने के हमारे पास दो तरीके हैं, balance sheet method versus net worth method, और सेकंड है profit and loss method. First इसमें है बैलेंस शीट मेथड या नेटवर्थ मेथड भी आप इसको कह सकते हैं। बैलेंस शीट मेथड में क्या होता है कि बिजनेस की नेटवर्थ देखते हैं कि at the accounting period, at the end of the accounting period क्या है, और उसकी कंपैरिजन किया जाता है जो स्टार्टिंग में हमारा बिजनेस का नेटवर्थ था उसके साथ। नेटवर्थ जो है क्या होता है, एसेट्स में से अगर हम लाइबिलिटीज़ माइनस करते बिजनेस की तो उसको हम नेटवर्थ कहते हैं। अगर मान लीजिए बिजनेस की क्लोजिंग नेटवर्थ जो है वो ओपनिंग नेटवर्थ से ज़्यादा है तो डिफरेंस को हम इनकम मान के चलते हैं। और अगर रिवर्स पोजीशन है कि क्लोजिंग नेटवर्थ जो है वो कम है ओपनिंग नेटवर्थ से, तो बिजनेस में वहाँ पर इनकम की बजाय लॉस होता है। अगर कोई भी एडिशनल कैपिटल जो है इन्वेस्ट की जाती है बिजनेस में तो क्लोजिंग कैपिटल कैलकुलेट करने के लिए इसको डिडक्ट किया जाता है, और अगर बिजनेसमैन ने कुछ ड्राइंग की है तो क्लोजिंग कैपिटल में उसको ऐड किया जाता है। और फिर इस तरीके से जो हमने क्लोजिंग कैपिटल निकाली है उसमें से हम माइनस करते हैं अपनी स्टार्टिंग वाली ओपनिंग कैपिटल, तो हमारे पास जो है नेटवर्थ आ जाती है बिजनेस की कि क्या बिजनेस की जो है इनकम है। और क्योंकि इसमें बैलेंस शीट की आइटम्स को यूज़ किया जा रहा है इनकम कंसीडर मेजर करने के लिए, इसीलिए इसको जो है हम ये कह सकते हैं कि बैलेंस शीट मेथड हम इसको कहते हैं। इस मेथड में लाइबिलिटीज़ की देखिए, क्योंकि नेटवर्थ का हमने मीनिंग लिया कि एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज़, तो लाइबिलिटीज़ की वैल्यूएशन करना बहुत ईजी काम होता है, जबकि जो एसेट्स हैं उनका वैल्यूएशन करना एक डिफ़िकल्ट काम है। और इसके लिए हम तीन मेथड यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट इसमें है हिस्टोरिकल कॉस्ट बेसिस। इस मेथड में क्या किया जाता है कि जितने पे एसेट्स को परचेज़ किया गया है तो हम ये मान के चलते हैं कि उतने में ही उस एसेट को जो है हम लेकर के चले। बट इसमें डिफ़िकल्टी क्या रहती है कि एक्सपेक्टेड लाइफ एसेट के बारे में हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि ये एसेट कितने सालों तक हमारे पास चलती रहेगी, कि वर्किंग लाइफ उसकी क्या होगी, क्योंकि टेक्नोलॉजिकल चेंज होते रहते हैं, प्रोडक्शन कैपेसिटी में भी एसेट के चेंज आता है। दूसरा है रिप्लेसमेंट कॉस्ट बेसिस। एसेट्स को वैल्यूएट करने का एक ये भी तरीका है कि हम ये देखें कि फ्यूचर में जब इस एसेट को रिप्लेस करना पड़ेगा तो कितने अमाउंट की ज़रूरत होगी, तो उसका अंदाज़ा भी लगाना थोड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट जो है वो चलते रहते हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि आज एक एसेट हमने अगर पाँच लाख की ख़रीदी है, फ्यूचर में वो हमें पाँच लाख की मिलेगी या छः लाख की मिलेगी, उसके बारे में अंदाज़ा लगाना थोड़ा मुश्किल काम हो जाता है। नेक्स्ट हमारा है present value of future earning of the asset. Third method में हम present value of future earning of the asset की जो है यूज़ कर सकते हैं एसेट की वैल्यूएशन के लिए, बट ये भी थोड़ा मुश्किल काम है क्योंकि फ्यूचर में अर्निंग कितनी होगी ये भी अनसर्टेन होता है। अदरवाइज़ हम इस तरीके से निकाल सकते हैं, अगर मान लीजिए टेन परसेंट इनकम होती है तो टेन परसेंट इनकम को अर्न करने के लिए कितनी वैल्यू के एसेट हमें चाहिएगी, बट फ्यूचर जो है वो अनसर्टेन है तो इसका अंदाज़ा लगाना भी थोड़ा मुश्किल काम है। और इन कमियों को देखते हुए ही बिजनेस में प्रॉफिट एंड लॉस मेथड को जो है यूज़ किया जाता है बैलेंस शीट मेथड की बजाय। प्रॉफिट एंड लॉस मेथड में हम ये कह सकते हैं कि इसमें बिजनेस की इनकम को कंसीडर या मेज़र करने के लिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एक बनाया जाता है, जिसमें कि सारे के सारे रेवेन्यू एक्सपेंसेस डेबिट साइड में लिखे जाते हैं और रेवेन्यू इनकम्स जो है वो क्रेडिट साइड में लिखी जाती है और डिफरेंस जो है वो हमारा प्रॉफिट होता है। रेवेन्यू एक्सपेंसेस में से रेवेन्यू इनकम अगर ज़्यादा रहेंगी तो हम प्रॉफिट की पोजीशन में होते हैं। अगर रिवर्स कंडीशन है कि रेवेन्यू एक्सपेंसेस ज़्यादा और इनकम जो है वो कम है तो लॉस की पोजीशन में होते हैं। पर यहाँ पर भी कुछ बातें हमें ध्यान में रखनी होती है कि ये नहीं है कि केवल कैश ट्रांजैक्शन को ही हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लिखते हैं, बल्कि नॉन कैश कैश ट्रांजैक्शंस को भी वहाँ पर लिखा जाता है, चाहे हमने उनकी कैश में पेमेंट की है या नहीं की है। अगर वो कंपनी या बिजनेस का खर्चा है तो उसको वहाँ पर दिखाया जाएगा। अगर कोई कैश में पेमेंट हुई है उस ट्रांजैक्शन को और उसको जो है हम कई बार प्रॉफिट एंड लॉस में रिकॉर्ड नहीं करते हैं। उसके पीछे रीज़न क्या है कि हम ये देखते हैं कि वो जो ट्रांजैक्शन है वो इस अकाउंटिंग ईयर से, करंट अकाउंटिंग ईयर से रिलेट करती है कि नहीं। अगर वो करंट अकाउंटिंग ईयर से रिलेट नहीं करती है, वो कैश ट्रांजैक्शन जो है नेक्स्ट ईयर से बिलोंग करती है, तो हम उसको यहाँ पर शामिल नहीं करेंगे, या पिछले साल से बिलोंग करती है तो भी उसको शामिल यहाँ पर नहीं किया जाएगा। क्लोजिंग स्टॉक और उसके ऊपर जितने भी खर्चे किए गए हैं उनको भी प्रॉफिट एंड लॉस में शामिल नहीं किया जाता, क्योंकि इसको नेक्स्ट ईयर जो है सेल किया जाएगा जब ये वहाँ पर जा कर के ओपनिंग स्टॉक बनता है। अगर कोई इनकम जो है हो चुकी है बट वो रिसीव नहीं हुए, बिजनेस ने इनकम अर्न कर ली है बट वो बिजनेस को रिसीव नहीं है, तो उसको यहाँ पर शामिल किया जाता है। उस तरीके की इनकम को शामिल नहीं किया जाएगा जो कि बिजनेस ने रिसीव कर लिया बट बिजनेस ने उसको एक्रू यानी कि कमाया भी नहीं है। नॉन ऑपरेटिंग रेवेन्यूज़ इनकम या नॉन ऑपरेटिंग रेवेन्यू इनकम या खर्चे जो कि हमेशा इंक्लूड किए जाते हैं प्रॉफिट एंड लॉस में, वो इस तरीके से है इंटरेस्ट ऑन लोन और कैपिटल। ये इस तरीके के खर्चे हैं कि जो नॉन ऑपरेटिंग नेचर के होते हैं बट अगर बिजनेस ने लोन लिया है तो इसको यहाँ पर दिखाया जाता है और कैपिटल पे इंटरेस्ट भी अगर बिजनेस देता है तो उसको भी यहाँ पर दिखाया जाता है। साथ ही अगर मान लीजिए जो खर्चे कैश में पेमेंट नहीं है उनको भी अगर वो करंट ईयर से बिलोंग करते हैं यहाँ पर दिखाया जाता है, जैसे कि डेप्रिसिएशन ऑफ फिक्स्ड एसेट, कभी भी इसकी पेमेंट जो है कैश में बिजनेस बाहर नहीं करता है, क्योंकि डेप्रिसिएशन का अमाउंट जो है बिजनेस अपने यहाँ पर ही इकट्ठा करते जाता है, एक फंड बना देता है। बिजनेस जब भी डेप्रिसिएशन चार्ज करता है तो डेप्रिसिएशन का अमाउंट एक अलग खाते में जमा होता रहता है और वो प्रॉफिट की अमाउंट को हमारे कम करता है। बाद में उस डेप्रिसिएशन के अमाउंट अकाउंट में जितना भी पैसा इकट्ठा होता है उससे हम अपनी एसेट परचेज़ करने का काम करते हैं। तो इस तरीके से बिजनेस की इनकम को मेज़र करने के हमारे पास दो फॉर्मूले।